हेलो आज मैं आपको बताने वाली हूँ ब्राइडल बेस बनाने का तरीका। ठीक है जी, और ये मैंने यहाँ पे लिया है color corrector, दोनों ही kryolan की स्टिक्स हैं और ये जो येलो color corrector है ये आप वार्म अंडरटोन के कलर करेक्शन के लिए यूज़ करोगे और जो दूसरा वाला है ये ओरिएंटल, ये आप जो कूल अंडरटोन होते हैं यानी कि जो फेयर कॉम्प्लेक्शन जिनका होता है उनकी डिसकलरेशन को हाइड करने के लिए ऑरेंज वाला यूज़ करोगे और येलो वाला जो है वो वार्म अंडरटोन यानी कि गंदमी या सांवली रंगत के लिए, ठीक है। सेम यही कलर मेरे पास लोकल में भी है और मैं हाफ साइड पे जो है लोकल से काम करके दिखाऊंगी आपको और हाफ से जो है वो kryolan से काम करके दिखाऊंगी जो कि हम प्रोफेशनली यूज़ करते हैं, ठीक है, ताकि आपको दोनों लोकल और प्रोफेशनल दोनों से ही बेस बनाना समझ आ जाए। तो यहाँ पे मैंने yellow undertone color corrector लिया है और लोकल यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ। और फिंगर से, अच्छा जब आप फिंगर से डिस्कलरेशन को हाइड करते हो ना तो वो ज़्यादा अच्छे से हाइड हो जाता है बनिस्बत स्पंज के, क्योंकि स्पंज जो है ना वो आपका आधा प्रोडक्ट तो एब्जॉर्ब कर लेता है अपने अंदर, तो फिर उस तरह से आपको कवरेज नहीं मिल पाती, ठीक है। और फिंगर से जब आप ब्लेंड करते हो ना तो फिर आपके जो फिंगर की ब्लड सर्कुलेशन होती है उससे ब्लेंडिंग बहुत अच्छी से होती है, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने चाइनीज़ लिया है सेकंड फेस पे और इससे मैं अपने डार्क सर्कल्स को हाइड कर रही हूँ। और इस तरह से अपने नोज़ को ज़रूर कवर किया करें, स्पेशली जब आप ब्राइडल या मॉडल को मेकअप कर रहे हो ना तो इस तरह डिसकलरेशन वगैरह जहाँ पर भी होती है, जहाँ पे भी आपके ब्लैक एरिया हैं तो उसको अच्छे से हाइड करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ब्राइडल और मॉडल्स दोनों को ही जो है ना पिक्चर्स में अच्छा लगना बहुत ज़रूरी है। और ब्राइडल की बेस पे तो आपको और ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है क्योंकि उन उसे लोगों ने लाइव देखना होता है, सबको ही शौक़ होता है ब्राइडल को हम करीब से देखें, तो उसका बेस बहुत अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पे भी मैंने ये दो स्टिक्स ली हैं, एक थर्टी सिक्स है मेरे पास और एक थर्टी एट है, एट है। थर्टी सिक्स जो है वो आप गंदमी कॉम्प्लेक्शन के लिए यूज़ करोगे और थर्टी एट जो है वो फेयर कॉम्प्लेक्शन, नॉर्मल फेयर जो कॉम्प्लेक्शन होता है उसके लिए यूज़ की जाती है। और अगर बहुत ज़्यादा फेयर है तो फिर फोर्टी फाइव नंबर यूज़ करोगे आप, और अगर उससे भी बहुत ज़्यादा फेयर है तो आइवरी यूज़ करोगे, ठीक है। और दूसरा पॉइंट एक ये कि ब्राइडल की बेस को हमेशा एक टोन लाइट रख के बनाया जाता है, क्योंकि दुल्हन हमारे यहाँ सबको गोरी ही चाहिए, ठीक है जी। तो लेकिन लाइट भी आप इस तरह से रखोगे कि आप स्टार्ट जो लोगे यानी नीचे फर्स्ट कलर जो आपको देना है वो आप सेम जो ब्राइडल का आपका कॉम्प्लेक्शन है उससे स्टार्ट करोगे, क्योंकि बेस बनाने का एक्चुअली तरीका ये है कि आपको डार्क कलर से लाइट की तरफ जाना होता है। आप डायरेक्टली ये नहीं कि अगर दुल्हन है तो मैं डायरेक्टली फोर्टी फाइव नंबर अप्लाई कर दूं, ऐसा नहीं है, क्योंकि आप डायरेक्टली अगर गंदमी रंगत पे फोर्टी फाइव अप्लाई कर दोगे तो आपका बेस जो है वो ग्रे हो जाएगा, ठीक है। तो आपको अगर जैसे ब्राइडल का बना रहे हो तो आप सांवली रंगत के लिए पहले उस पर नीचे chines दे दो पूरा फेस पे लाइट सा, उसके ऊपर थर्टी सिक्स और थर्टी एट स्टिक आप मिला कर दे सकते हो, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो आपका होता है ना, यानी कि कॉम्पैक्ट आप फोर्टी फाइव नंबर पे जा सकते हो ताकि थोड़ा और फेयर आ जाए, ठीक है। इस तरह से मतलब स्टेप बाय स्टेप आपको फेयर की तरफ लेके जाना है। आप डायरेक्टली ये नहीं कि फोर्टी फाइव अप्लाई कर दोगे तो आपका बेस ग्रे हो जाएगा, ठीक है। जैसे आइज़ पे हम लोग लाइट कलर से शुरू करते हुए डार्क की तरफ जाते हैं, इसी तरह बेस को शुरू करते हुए हमें डार्क कलर से लाइट की तरफ जाना है, तो आपका बेस कभी भी उससे ग्रे नहीं होगा, ठीक है। तो ये हाफ पे मैंने ग्लैमरस की अप्लाई की है स्टिक, और अब हाफ पर मैंने kryolan की अप्लाई कर रही हूँ, और दोनों के ही नंबर मैंने थर्टी सिक्स लिए हैं, ठीक है। और स्पंज से मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्राइडल की आपको नेक को भी साथ साथ ज़रूर कवर करना है, क्योंकि दुल्हन को सब लोग करीब से देखते हैं, तो मतलब कहीं पर भी कुछ फॉल्ट नज़र नहीं आना चाहिए, इक्वल लगे आपका कलर जो है। ये देखें बेस मेरी स्टिक मेरी अप्लाई हो गई है और बहुत ही फ्लोलेस लग रही है, और दोनों में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नज़र नहीं आ रहा। हाँ अलबत्ता color corrector जो मैंने लोकल यूज़ किया ना, वो उसने अच्छे से मेरे डार्क सर्कल्स को hide नहीं किया, वो एरिया मेरा थोड़ा सा ग्रे लग रहा है मुझे। अच्छा, ये फिर compact powder मैंने दो लिए हैं ग्लैमरस के, एक नंबर टू है और एक नंबर थ्री है। जिनकी गंदमी कॉम्प्लेक्शन हो उनके लिए नंबर थ्री आप ले सकते हो, जिनकी नॉर्मल फेयर है उनके लिए ज़ीरो टू नंबर ले सकते हो आप, और अगर बहुत ज़्यादा फेयर है तो वन नंबर इसमें जो आता है वो ले सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पे मैंने टू नंबर अप्लाई किया है, यानी कि नॉर्मल फेयर के लिए, और ये मैं पूरे फेस पर ही अप्लाई कर रही हूँ, मतलब दोनों साइड्स पर, ठीक है। क्योंकि मेरा kryolan वाला जो कॉम्पैक्ट है ना, kryolan का एक्चुअली मैं लेती नहीं हूँ, वो बहुत एक्सपेंसिव है। मैं स्वीट टच का ले लेती हूँ, लेकिन वो मेरा ख़त्म हुआ हुआ है, तो अभी आजकल फ़िलहाल जो है मैं ग्लैमरस का यूज़ कर रही हूँ। इनका compact powder बहुत ही मज़े का है, अगर आप लोगों ने यूज़ नहीं किया तो आप लोग करके देखें, आपको भी अच्छा लगेगा। अच्छा, ये तो मैं अभी ब्राइडल के लिए बेस बना रही हूँ, तो इसलिए मैं जो है टू नंबर यूज़ कर रही हूँ, वरना नेचुरल नॉर्मल डेली रूटीन में ना मैं थ्री नंबर यूज़ करती हूँ, वो बिल्कुल ही नेचुरल लगता है मेरी स्किन पे, मतलब मेरी स्किन टोन से वो मैच हो जाता है। अब bridle base को तो आपको एक टोन फेयर पे लेके जाना होता है ना, इसलिए मैं थोड़ा सा फेयर बेस बना रही हूँ। अच्छा जी, तो फिर यहाँ पे बारी आती है ड्राई केक की। ये मेन पार्ट है, जब आपको हैवी बेस चाहिए हो या bridle base वगैरह, तो ये आपको लाजमी यूज़ करना है।
ठीक है, ये देखें, ये पूरा था मेरे पास, ख़त्म हो गया तो ये मैं तोड़ के रखती हूँ क्योंकि मुझे इसका पेस्ट बनाना होता है तो वो जब क्लाइंट पे हम काम कर रहे होते हैं तो फिर इतना टाइम नहीं होता, इसलिए मैं इसको तोड़ लेती हूँ। और ये दूसरा मेरे पास फोर्टी फाइव था, बट वो मैंने यूज़ नहीं किया, वो मैंने सिर्फ आप लोगों को शो किया है। यूज़ जो मैंने किया है ना वो मैंने 38 ही किया है। ठीक है, तो ये मैंने थोड़ा सा अमाउंट लिया है पाउडर इसमें, वो तोड़ के रखने का मकसद ही यही है कि उसका पेस्ट बना के आपको लगाना होता है। ठीक है, आप स्पंज से भी लगा सकते हो उसको, लेकिन जब bridle base वगैरह पे हम इस तरह से पेस्ट बना के लगाते हैं ना तो वो बहुत अच्छी कवरेज देता है आपको, मतलब वो बेस जो है ना हिलता नहीं है अपनी जगह से बिल्कुल भी। और ये मैंने एक लिक्विड फाउंडेशन ब्रश लिया, ये देखें इत, मतलब रनी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए आपको, इस तरह का पेस्ट बनाना है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं बनाना। अगर आपने बहुत ज़्यादा थिक पेस्ट बना दिया तो आपकी बेस जो है वो केकी लगने लगेगी, बहुत ज़्यादा ड्राई लगेगा आपको आपका फेस। ठीक है, और बेस को केकी नहीं लगना। और स्पेशली अगर विंटर्स हैं तो विंटर्स में तो बहुत ही लिक्विड ही पेस्ट बनाना है आपको, बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना हो, ये बात जहन में रखिएगा। ठीक है, अगर गाढ़ा हो गया तो आपकी बेस जो है वो फटने लगेगी, केकी होगी। और अगर फाइन लाइंस वगैरह हैं तो वो बहुत ज़्यादा नुमाया होने लगेंगी। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा रनी कंसिस्टेंसी बनाइएगा पेस्ट जो आप बनाएं, स्पेशली अगर विंटर्स हैं तो। समर्स में अगर थोड़ा सा गाढ़ा हो भी जाएगा ना तो वो केकी नहीं होगा, बल्कि वो आपकी स्वेट को जो है ना वो कवर कर लेगा, स्वेटिंग नहीं होगी आपको। लेकिन विंटर्स में आपको थोड़ा सा लिक्विड ही रखना है पेस्ट को। ठीक है, ये देखें <clears throat> ये हमने अप्लाई कर लिया है। और हाफ पे मैं ग्लैमरस का dry cake dry mineral base है ये ये यूज़ करूँगी। अच्छा, ये बहुत हार्ड है, पहले मैं ना आपको स्पंज से हाथ पे लगा के दिखाती हूँ। ये स्पंज मेरा गीला है और लेकिन पानी नहीं है इसमें, इसको आपने बिल्कुल निचोड़ लेना है। ठीक है, ये देखें फिनिश इसका इसका भी बहुत अच्छा है। और अब हम इसको करते हैं स्क्रैच, जैसे हमने kryolan का पेस्ट बनाया है इसी तरह से, इस तरह से मैं ब्रश से ना उसको स्क्रैच कर लेती हूँ। अच्छा, kryolan का जो है ना बहुत इजीली स्क्रैच होके पाउडर जो है उसमें आ जाता है, लेकिन ये तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे पत्थर है, बिल्कुल ज़रा सा भी ये उसमें आया नहीं। तो अब हम ऐसा करते हैं कि दूसरी सूरत में हम इसके ऊपर वाटर डाल लेंगे स्प्रे बॉटल से और ब्रश को इसके ऊपर स्वाइप करेंगे और प्रोडक्ट जो है उस आपकी ब्रश पे आ जाएगा और फिर आप उसको फेस पे अप्लाई कर लोगे। ये देखें, ये है इसका रिज़ल्ट, बहुत ही कमाल की फिनिश है इसकी। अच्छा, पाउडर वैसे आप इसको हाथ से टच करो ना तो ये थोड़ा सा जैसा आ, क्या मिसाल दूँ मैं आपको, मतलब कुछ फील करने में भी ये बहुत हार्ड सा फील होता है, मतलब थोड़ा खुरदरा खुरदरा सा इस तरह से, लेकिन इसकी फिनिश आप देख सकते हो कि बहुत मज़े की है।
और ये जब मैंने बेस अपना कंप्लीट कर लिया था तो ये रात तक लगा हुआ था, मैंने काफ़ी काम किया मगर ये टस से मस नहीं हुआ। मतलब जो रिज़ल्ट मुझे kryolan दे रहा था ना वो ही ये दे रहा था। सिर्फ प्रॉब्लम क्या आती है जो लोकल साइड पे मैंने, जहाँ पे मैं लोकल जिस साइड पे प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ वो सिर्फ मुझे ना उसका color corrector का इशू हो रहा था, बाकी बेस बिल्कुल सेम था। अच्छा, तो दूसरा, दूसरी तरफ पेस्ट <laughs> लगाने के चक्कर में ना यहाँ वाला जो ड्राई केक है वो बिल्कुल ही ड्राई हो गया था। एक्चुअली जब ये एटी पर, जब आप पेस्ट लगाते हो एटी परसेंट ड्राई हो जाए तो फिर आपको जो है ना स्पंज से उसको बिठाना होता है थोड़ा, ठीक है। तो वो बिल्कुल ही ड्राई हो गया था, तो फिर मैंने थोड़ा सा स्प्रे किया फेस के ऊपर ताकि वो जो है मुझे बेस को बिठाने में आसानी हो, क्योंकि वो बिल्कुल ही जम गया था फेस पे। तो जब एटी परसेंट पेस्ट जब आप अप्लाई करो तो एटी परसेंट जब ड्राई हो जाए तो फिर आप उसको स्पंज से बिठा लो, क्योंकि अगर पूरी तरह से ड्राई हो गया तो फिर आपसे वो बैठेगा नहीं। अच्छा जी, फिर बारी आती है लूज़ पाउडर की। तो एक जगह पे मैं kryolan का ये Tl9 ले रही हूँ। अच्छा, Tl9 ऐसा कलर है कि वो आप किसी भी कलर कॉम्प्लेक्शन पे जो है ना वो यूज़ कर सकते हो, ठीक है, चाहे वो गोरा है, मतलब ट्रांसपेरेंट कलर है, इसका कोई कलर नहीं है, ठीक है। Tl9 मतलब ये एक आपने लेके रख लिया ना तो आपको दूसरे किसी पाउडर की फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप ये नंबर भी लो, ये नंबर भी लो, मतलब आपका कन्फ्यू कन्फ्यूजन ही ख़त्म है, ठीक है। तो एक ही, फ़िलहाल तो आप एक ही लेके रख लें तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये हाफ साइड पे मैं ये kryolan का Tl9 loose powder use किया है और हाफ पे मैं लोकल्स की तरफ जा रही हूँ और वो है फेसिट का, <clears throat> जो कि मुझे इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगा। मैंने बहुत सस्ते में लिया है ये, लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। अगर ये आपको कहीं से मिलता है ना तो फ़ौरन ले लो, ठीक है। और इसका मेरा ख्याल है आइवरी बेज शेड है ये, ये भी ट्रांसपेरेंट है, ये आप यूज़ कर सकते हो हर कॉम्प्लेक्शन पे। और इसमें I think तीन ही कलर्स अवेलेबल थे, ठीक है। तो ये बड़ा एक पाउडर ब्रश लेके <clears throat> अच्छा, फिर अब कंटूरिंग की अगर हम बात करें तो हमें स्टिक यूज़ नहीं करनी। और दूसरा ये कि ब्राइडल की कंटूरिंग आपको जब भी करनी है ना तो थोड़ा सा उसमें पिंक ऐड करना है आपको अपने कंटूरिंग शेड में। ये दोनों भी लाइट हैं, मगर ब्राइडल की कंटूरिंग में आपको बिल्कुल ब्राउन पे नहीं जाना, ठीक है। ब्राइडल की कंटूरिंग में आपको थोड़ा सा पिंक कलर ऐड करके फिर कंटूरिंग करनी है, यानी कि हमें ब्राइडल को एक सॉफ्ट लुक देना है। जब आप ब्राउन कलर से कंटूरिंग करते हो तो आपके फेस पे एक शार्पनेस आ जाती है, ठीक है। और ब्राइडल को हमें शार्पनेस नहीं देनी, ब्राइडल की कंटूरिंग हमेशा पिंक को मिला के की जाती है, ठीक है। आप मिला लें, आप ब्राउन के साथ थोड़ा सा पिंक कलर ऐड कर लें तो एक तीसरा कलर आपको मिल जाएगा, उससे आपको वो करनी है कंटूरिंग। मैं आपको यहाँ पे बना के दिखा देती हूँ। ये वाला सॉफ्ट पिंक कलर लिया है मैंने और ये एक लाइट ब्राउन सा शेड लिया है। अब जब हम इन दोनों को मिक्स करेंगे तो मैं आपको दिखाती हूँ।
एक मिनट मैं थोड़ा करीब से दिखाती हूँ ताकि आपको कलर पता लग जाए। ये देखें, ये बहुत ही एक सॉफ्ट पिंकिश ब्राउन सा शेड बन गया है। इस तरह का कलर होना चाहिए आपके ब्राइडल की कंटूरिंग का। आपको ब्राइडल की कंटूरिंग कभी भी ब्राउन से नहीं की जाती है। ये एक मेन चीज़ है जो अक्सर लड़कियों को नहीं पता होती, ठीक है। तो वन साइड पे मैंने कंटूरिंग कर ली थी और अपनी आईब्रो मैंने सेट की थी ताकि आपको फेस जो बिल्कुल एक वाइट वाइट लग रहा है ना, आपको थोड़ा सा लुक नज़र आए कंटूरिंग का कि एक्चुअली सीन चल क्या रहा है, ठीक है। तो अब हाफ पे मैं कंटूरिंग कर रही हूँ और मैंने जो दो शेड्स आपको दिखाए हैं ना, पिंक और ब्राउन, उन्हीं को मिक्स करके मैं कंटूरिंग कर रही हूँ। और आप देखिएगा कि बिल्कुल ऐसा पिंक नज़र नहीं आ रहा, मतलब आपको मिक्सिंग इस तरह से करनी है कि ऐसा नहीं है कि पिंक कलर बिल्कुल अलहदा नज़र आए कि आपने पिंक लगाया हुआ है, ठीक है। मतलब नेचुरल लगे कि वो एक नेचुरल कलर ही वही था, आपने उसमें अलहदा से कुछ नहीं मिलाया। इस तरह से आपको मिक्सिंग करनी है। ये देखें, बिल्कुल ऐसा फील नहीं हो रहा कि मैंने पिंक से की है और बिल्कुल एक वो ब्राउन वाली फीलिंग भी नहीं आ रही। ये देखिए जी, ये है मेरा फाइनल लुक। मैंने कहा आपको मैं थोड़ा सा प्रेजेंटेशन के साथ दिखा दूं ताकि आपको लुक जो है वो समझ में आ जाए। और बेस जो है मेरी बहुत ही फ्लॉलेस लग रही थी क्योंकि ये वाली जो क्लिप है ना, ये मैंने काफ़ी देर के बाद बना के ऐड की थी। तो आई होप आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी और अगर वीडियो पसंद आई और मेरी एफर्ट अच्छी लगी हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, ठीक है। और ये देखें मेरा फाइनल लुक। और मैं जो टीका वीका कुछ भी मिल नहीं रहा था तो मैंने अपना इयर रिंग लेके उसी को <laughs> बालों में सेट कर लिया था ताकि एक लुक आप लोगों को पता लग जाए।